वाल तेजो उठाएगी बहुत ही बढ़ा कदम चलाएगी फत्य और जास्मिन पर गन जी हाँ दोस्तों आपके फेवरेट शो उडारिया में अब तेजो बहुत ही बढ़ा फैसला लेने वाली है क्योंकि वो सारा सच जान गई है और कहीं न कहीं फत्य को भी शक हो गया है कि शायद तेजो को कुछ पता चल गया है उसके और जास्मिन के बारे में दरसल शो में बहुत ही इंटरस्टिंग ट्विस्ट आने वाला है क्योंकि तेजो एक बहुत ही खतरनाक कदम उठाने वाली है गन लेकर निकल पड़ी है तेजो काफी ज़यदा गुसे में भी है और मिलने के लिए बुला लिया है फत्य और जैस्मिन को वो भी एक सुनसान स पहुंचेंगे तो तेजो फोन में रिकॉर्डिंग सुनाएगी दोनों की जो पार्टी में दोनों ने जिस तरह से अपने प्यार का इजहार किया था दुनिया के सामने एलान किया था कि भाई मैं फत्य की हूँ फत्य मेरा है वगरा वगरा तो इस तरह से रिकॉर्डिंग तेजो उन्हें सुनाएगी जो सुनकर वो दोनों बहुत ज्यादा शौक हो जाएंगे होश उर जाएंगे दोनों के कि यार तेजो को तो पता चलिया है सच में और तभी तेजो गन लेकर दोनों के सामने आएगी और उनकी तरफ ही पॉइंट करेगी कि जैसे तेजो फतह या जैस्पिन में से किसी एक को तो आज मारेगी खतम कर देगी सारा किस्सा लेकिन दोस्तों जहां तक मेरा ख्याल है तेजो उन्हें से नहीं है जो किसी और को ठेस पहुचा है किसी और की जान लेने की कोशिश करें वो इतनी ज्यादा एमोशनल है और जिस तरह से उसका दिल कहीं हो सकता है कि वो खुद को ही चोट पहुचाने की कोशिश करें ऐसे में देखना होगा गाईस कि क्या फत्य तेजो का साथ देगा और उसकी जान बचाने की कोशिश करेगा या फिर यहां पर तेजो वाग की बहुत जादा गुस्से में आकर किसी एक का काम तबाम करने वाली है वैसे आपको क्या लगता है क्या सच में तेजो फत्य या जैस्मिन में से किसी एक को शूट करेगी या फिर पूरा खेल ही पलटने वाला है कुछ और ही स्चौकिंग हमें देखने को मिलने वाला है क्योंकि तेजो अभी समझ चुकी है कि किसी और की चीज वो अपने पास नहीं रख सकती ऐसे में तेजो जो है वो फत्य को जैस्मिन के पास भेजने का फैसला तो कर ही लेगी कि अब फत्य जैस्मिन अपनी जिंदेकी गुजारें खुशी-खुशी मैं अब अपनी अकेली जिंदेकी गुजारूंगे पूरा समान पैक कर लिया है तेजो ने और फत्य का घर छोड़ने का भी फैसला कर लिया है देखना होगा कि आखिर गन क्यों पॉइंट की है तेजो ने वैसे आपका क्या खयाल है गन क्यों लेकर आई है तेजो क्या सच में किसी की जान लेगी या खुद की लेगी या फिर कर दीजेगा और टीवी शोज अब बॉलवुट के ऐसी ही लेटस्ट अपडेट के लिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले